हेलो बच्चों, आज हम अपने चैप्टर नंबर ट्वेल्व राष्ट्रमंडल खेलों के प्रश्नोत्तर और उसके बाद के कुछ और एक्सरसाइजेस को सॉल्व करेंगे। ओके, तो let us start. Question number third देखिए, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। तो पाँच प्रश्न दिए गए हैं, उनके उत्तर हमको लिखने हैं। उत्तर कैसे लिखे जाने हैं ये हमको सीखना है, ठीक। सबसे पहले हम प्रश्नों को सीखते हैं, फिर हम उत्तर देखेंगे। देखिए पहला प्रश्न क्या है, गुयाना की अलग से कोई टीम क्यों नहीं थी? आज तो है, पहले जिस टाइम पर गुयाना एक आज़ाद देश नहीं था, ब्रिटिश कंट्रोल में था, यानी कि ब्रिटिश सत्ता के अधीन था, उस टाइम पर गुयाना की कोई अलग से टीम नहीं थी, क्योंकि टीम केवल जो इंडिपेंडेंट कंट्रीज थी, स्वतंत्र देश थे, केवल उन्हीं की हो सकती थी, इसलिए गुयाना की कोई अलग से टीम नहीं थी। ठीक है। दूसरा प्रश्न देखिए, एम्स्टर्डम ओलंपिक की समाप्ति पर रॉबिन्सन ने क्या सोचा और क्यों? तो बॉबी रॉबिन्सन जो थे वो एम्स्टर्डम ओलंपिक को देखने गए थे। तो जब ओलंपिक खेल समाप्त हो गए तो उन्होंने ये सोचा कि क्यों ना जो ब्रिटिश सत्ता के अधीन देश हैं उन देशों के लिए अलग से कोई खेल प्रतियोगिता आयोजित की जाए, जिससे कि उन देशों के खिलाड़ी भी इन खेल प्रतियोगिताओं में भाग ले पाएं जो देश गुलाम देश हैं, जो देश आज़ाद नहीं हो पाए हैं। क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि उन देशों में खेल नहीं थे या उन देशों में खिलाड़ी नहीं थे, लेकिन उनके खिलाड़ियों को मौका नहीं मिलता था कि वो किसी इस तरीके की विश्व स्तरीय प्रतियोगिताओं में, स्पर्धाओं में भाग ले सके। तो रॉबिन्सन ने ये सोचा कि मैं एक काम करता हूँ, मैं इस तरह का एक बड़े खेल आयोजन की कोशिश करता हूँ कि मैं उसे करा पाऊँ। इसके लिए उन्होंने सारे पराधीन देशों से और ब्रिटिश, ब्रिटेन से भी बातचीत की और बातचीत करने के बाद रिजल्ट जो है वो अच्छा आया। अगला प्रश्न देखिए, रॉबिन्सन के प्रयासों से किन खिलाड़ियों को और किस रूप में लाभ मिला? रॉबिन्सन के प्रयासों से किन खिलाड़ियों को लाभ मिला और किस रूप में लाभ मिला? फिर रॉबिन्सन के खिलाड़ी प्रयासों से उन खिलाड़ियों को लाभ मिला जो खिलाड़ी गुलाम देश से आते थे। और किस रूप में लाभ मिला? इस रूप में लाभ मिला कि उससे पहले वो खेल खेलते तो थे, लेकिन उनको अपने खेल का प्रदर्शन करने के लिए एक उचित मंच या एक बड़ा मंच नहीं मिल पाता था, जिससे कि उनकी प्रतिभा छुपी हुई रहती थी, वो अपनी प्रतिभा को सबके सामने प्रदर्शित नहीं कर पाते थे। ठीक। अगला देखिए, कॉमनवेल्थ यानी कि राष्ट्रमंडल हिंदी में बोलते हैं, इस शब्द का अर्थ क्या है? कॉमन का मतलब होता है कॉमन, जो सबका एक जैसा हो उसको कॉमन, और वेल्थ का मतलब होता है हमारी संपदा, हमारा धन। तो कॉमनवेल्थ का क्या मतलब हुआ? कॉमनवेल्थ का मतलब है हमारी कॉमन सोच, हमारी कॉमन विरासत और हमारी कॉमन संस्कृति। एक जैसी सोच, एक जैसी विरासत और एक जैसी संस्कृति वाले देश।
पांचवा देखिए, सिंगापुर घोषणा के अनुरूप सदस्य देशों के कोई तीन लक्ष्य और आदर्श लिखिए। सिंगापुर घोषणा के अनुरूप जो सदस्य देश हैं राष्ट्रमंडल खेलों के, ठीक, वो हैं फिफ्टी फोर। तो उन चौवन देशों के बहुत सारे लक्ष्य और आदर्श जो हैं वो स्थापित किए गए थे, बताए गए थे। तो उनमें से आपको कोई तीन लक्ष्य या आदर्श लिखने हैं, ठीक। तो चलिए अब हम इन प्रश्नों के उत्तरों को लिखित में देखते हैं। देखिए बच्चों, पहला प्रश्न क्या है, गुयाना की अलग से कोई टीम क्यों नहीं थी? गुयाना को पहले हम ब्रिटिश गुयाना के नाम से जानते थे, तो उसकी अलग से कोई टीम क्यों नहीं थी? तो इसका उत्तर क्या होगा, गुयाना की अलग से कोई टीम इसलिए नहीं थी क्योंकि गुयाना एक स्वतंत्र देश नहीं था, वह ब्रिटिश सत्ता के अधीन था। ये हो गया इसका उत्तर कि गुयाना की अलग से कोई टीम इसलिए नहीं थी क्योंकि गुयाना एक स्वतंत्र देश नहीं था, वह ब्रिटिश सत्ता के अधीन था या वह ब्रिटिश सत्ता का गुलाम था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर खा देखिए, एम्स्टर्डम ओलंपिक की समाप्ति पर रॉबिन्सन ने क्या सोचा और क्यों सोचा? जो एम्स्टर्डम ओलंपिक समाप्त हुए तो रॉबिन्सन ने क्या सोचा और क्यों सोचा? इसका उत्तर देखिए, एम्स्टर्डम ओलंपिक की समाप्ति पर रॉबिन्सन ने यह सोचा कि ब्रिटिश सत्ता के अधीन सभी देशों के खिलाड़ियों के लिए किसी खेल मेले का आयोजन किया जाए, क्योंकि गुलाम देश होने के कारण इन देशों के खिलाड़ियों को ओलंपिक या अन्य खेल स्पर्धाओं में भाग लेने का मौका नहीं मिल पाता था। तो जो बात है एक्चुअल में, रियलिटी में, वही बात हमको अपने आंसर में लिखनी होती है और इस तरह से लिखनी होती है कि अगर किसी ने चैप्टर नहीं भी पढ़ा हो तो भी हमारे उत्तर से उसको बात पूरी समझ में आ जाए। ठीक, तो एक बार फिर से इसकी रीडिंग लगाइए और देखिए कि एम्स्टर्डम ओलंपिक की समाप्ति पर रॉबिन्सन ने यह सोचा कि ब्रिटिश सत्ता के अधीन सभी देशों के खिलाड़ियों के लिए किसी खेल मेले का आयोजन किया जाए। क्यों क्यों किया जाए? क्योंकि गुलाम देश होने के कारण उन या इन देशों के खिलाड़ियों को ओलंपिक या अन्य खेल स्पर्धाओं में भाग लेने का मौका नहीं मिल पाता था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, रॉबिन्सन के प्रयासों से किन खिलाड़ियों को और किस रूप में लाभ मिला? रॉबिन्सन ने प्रयास किए तो उसके प्रयास सफल हुए, तो इससे किन खिलाड़ियों को लाभ मिला और किस प्रकार लाभ मिला? इसका उत्तर देखिए, रॉबिन्सन के प्रयासों से राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन संभव हो पाया। भाई रॉबिन्सन ने सबसे बातचीत की, फिर दो साल उसको पूरा ये सब तैयारियाँ करने में लगे और उसके बाद 1930 में पहले राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कनाडा के हैमिल्टन शहर में हुआ। इससे क्या हुआ? इससे उन सभी खिलाड़ियों को खेलने का मौका मिल पाया जिनमें प्रतिभा तो थी, पर उचित मंच नहीं मिल पाता था। अगर ये खेल ना होते तो गुमनामी और उपेक्षा के अंधेरे में छिपी प्रतिभाएँ कभी सामने ना आ पाती। ठीक? तो रॉबिन्सन के प्रयासों से राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन संभव हो पाया। इससे उन सभी खिलाड़ियों को खेलने का मौका मिल पाया जिनमें प्रतिभा तो थी, पर उचित मंच नहीं मिल पाता था। अगर ये खेल ना होते तो गुमनामी और उपेक्षा के अंधेरे में छिपी प्रतिभाएँ कभी सामने ना आती। तो ये पूरा इसका उत्तर है, आपको ऐसे ही लिखना है, ठीक है? अगला प्रश्न देखिए, कॉमनवेल्थ या राष्ट्रमंडल शब्द का अर्थ बताइए। तो कॉमनवेल्थ या राष्ट्रमंडल शब्द का अर्थ क्या है? बताया था मैंने आपको, समान सोच, कॉमा विरासत और संस्कृति वाले देश। एक समान सोच, विरासत और संस्कृति वाले देशों को कॉमनवेल्थ कहते हैं या राष्ट्रमंडल कहते हैं, ठीक है? पांचवा प्रश्न देखिए, सिंगापुर घोषणा के अनुरूप सदस्य देशों के कोई तीन लक्ष्य और आदर्श लिखिए। वैसे तो बहुत सारे हैं, आपकी किताब में, आपके चैप्टर में दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पर हमने केवल तीन लक्ष्य लिखे हैं क्योंकि हमसे तीन ही पूछे गए थे। तो सिंगापुर घोषणा के अनुरूप सदस्य देशों के लक्ष्य और आदर्श हैं। कौन कौन से? शांतिपूर्ण सह अस्तित्व का पालन करना, कि हम सब एक दूसरे के अस्तित्व का पालन करेंगे, आपका भी अस्तित्व बना रहे और हमारा भी बना रहे, कोई किसी को अब गुलाम नहीं बनाएगा, कोई किसी का अब मालिक नहीं बनेगा। मैत्री और भाईचारा बढ़ाना, ठीक, आपस में हम ये भी नहीं कि एक दूसरे के प्रति कड़वाहट रखेंगे, एक दूसरे के प्रति ईर्ष्या रखेंगे, हम आपस में मैत्रीपूर्ण तरीके से रहेंगे और हमारे बीच में भाईचारा बना रहेगा, यानी कि हमारा प्रेम दो भाइयों के जैसा होगा। और लोकतंत्र का पालन करना, अब कोई किसी के ऊपर राज नहीं करेगा, कोई राजा नहीं होगा। जिस देश के लोग हैं उस देश के लोग स्वयं अपने देश के शासन को संभालेंगे और उसका अधिकतम प्रसार करना। तो ये तीन लक्ष्य हमने लिखे हैं। इसके अलावा नागरिक अधिकारों का पालन करवाना, मानव अधिकारों की रक्षा करना, नस्लीय भेदभाव का विरोध करना, उसको खत्म करना, इस तरीके के और भी बहुत अच्छे अच्छे हमारे लक्ष्य और आदर्श हैं। अब देखना ये है कि ये लक्ष्य और आदर्श हम किस एक्सटेंट तक पूरा कर पाते हैं, ठीक है, कितना पूरा कर पाते हैं, कितना अचीव कर पाते हैं। तो ये थे आपके पांच प्रश्न और उनके उत्तर। अब आप इनके उत्तरों को लिखिए, समझिए, याद कीजिए, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न है आपका पाठांश। ठीक, पाठ से एक अंश दिया गया है और फिर उसके कुछ प्रश्न दिए गए हैं, उनके उत्तर आपको इस पाठांश में से निकालने हैं। नीचे दिए गए पाठांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पढ़िए इसे, देखिए। इसके बाद रॉबिन्सन ने कई पराधीन देशों का दौरा किया। दौरा किया का मतलब वो वहाँ घूमने गए। घूमने गए, बातचीत करने गए। ब्रिटेन की सरकार से भी बातचीत के कई दौर चलाए। एक बार की बातचीत में तो काम बनता नहीं है बार बार मिले बार बार उससे बातचीत की। उसकी मेहनत सद प्रयास सच्चे मन से किए गए प्रयास को सद प्रयास बोलते हैं, और लगन। अंततः अंततः मतलब आखिरकार finally at the end last में, सन 1930 में रंग लाई। रंग लाना मतलब सफल हुई। इसी साल पहले राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया गया। कहाँ किया गया? इन खेलों का आयोजन का भार कनाडा के ही शहर हैमिल्टन को सौंपा गया। और ज़िम्मेदारी किसको दी गई? बॉबी रॉबिन्सन को। वहाँ 16 अगस्त से लेकर 23 अगस्त तक कितने दिन हुए? सात दिन हुए। सात दिन 1930 तक पहले राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन हुआ। ठीक है? अब देखिए इसके प्रश्न। रॉबिन्सन की मेहनत अंततः किस वर्ष में रंग लाई? रॉबिन्सन की मेहनत अंततः 1930 में रंग लाई जब राष्ट्रमंडल खेलों का पहला आयोजन सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। उसी वर्ष किन खेलों का आयोजन हुआ? तो उसी वर्ष किन खेलों का आयोजन हुआ? उसी वर्ष राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन हुआ। पहले राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किस देश ने किया? पहले राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कनाडा ने किया और कौन से शहर में किया? हैमिल्टन में किया। पहले राष्ट्रमंडल खेल कब से कब तक खेले गए? पहले राष्ट्रमंडल खेल 16 से 23 अगस्त 1930 में खेले गए। ठीक है? तो ये इसके आंसर्स हैं। आप इनके आंसर्स को लिख लीजिएगा। पैराग्राफ मत मत लिखिएगा। ठीक है? आगे देखिए भाषा की बात। भाषा की बात आपका ग्रामर पोर्शन है। इसमें क्या हमें करना है? दो शब्दों या वाक्यों को जोड़ने वाले शब्दों को योजक कहा जाता है। हाँ एक नई चीज़ पढ़ने आ रही है अब आपके लिए योजक। इन्हें समुच्चय बोधक भी कहते हैं। इंग्लिश में तो आपने सुना ही होगा कंजंक्शन। कंजंक्शन को हिंदी में आप योजक बोल दीजिए या समुच्चय बोधक बोल दीजिए, बात एक ही है। जैसे क्या कह रहे हैं कि दो शब्दों को जोड़ने के लिए या दो वाक्यों को जोड़ने के लिए हम जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं, उन शब्दों को हम योजक या समुच्चय बोधक कहते हैं, जैसे मैत्री और भाईचारा बढ़ाना। अब इसमें एक शब्द है मैत्री और दूसरा है भाईचारा, और दोनों को मिलाकर हमें कुछ लिखना है तो हमने बीच में क्या लगाया? और लगाया। तो और क्या है? एक योजक है, कंजंक्शन है। मैंने ऐसा किया क्योंकि तुम चाहते थे। अब मैंने ऐसा किया, एक सेंटेंस तुम चाहते थे, दूसरा सेंटेंस दोनों को जोड़ना है तो जोड़ा हमने किससे? क्योंकि से। तो क्योंकि क्या है? योजक है।
इसी तरह से क्या है, नीचे दिए गए वाक्यों को उचित योजक शब्द से जोड़कर लिखना है। योजक दिए गए हैं क्योंकि, परंतु, और, तो ये सब योजक हैं। अब इनको जोड़ना है। देखिए, मेलविल ने खेलों की शुरुआत की, इन खेलों का नाम ब्रिटिश एम्पायर गेम्स रखा। अब इसमें बताइए क्या लगाएँगे आप? इसमें लगेगा और। मेलविल ने खेलों की शुरुआत की और इन खेलों का नाम ब्रिटिश एम्पायर गेम्स रखा। ठीक है, तो इसमें हम क्या लगाएँगे? इसमें लगाएँगे हम और। मैंने उसको समझाया, वह समझ ना सका। एक पॉजिटिव होता है, एक नेगेटिव होता है, यानी कि दोनों अपोजिट सेंटेंस होते हैं तो लगता है परंतु। तो मैंने उसको समझाया परंतु वह समझ ना सका, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? परंतु। मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे, ये तो सब आप कर ही लोगे, सिंपल है। मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे। वरुण रोज पढ़ता है, वरुण रोज पढ़ता है। ही वरुण स्टडीज एवरी डे, क्योंकि उसको प्रथम आना है, because he want to get first position in the class, उसको प्रथम आना है। ठीक, तो यहाँ पर क्या आएगा योजक आपका? क्योंकि। है ना आसान, सिंपल भी है और मजेदार भी है ये एक्सरसाइज। ठीक है, तो आप इसे सॉल्व कर लेंगे। अब हम चलते हैं अगली एक्सरसाइज पर। नीचे दिए गए उदाहरणों, देखो पढ़ो इसे, उदाहरणों, उदाहरणों को समझना है और लिखना है। ये क्या है आपके? ये आपके हैं समास। क्या है ये आपके? ये समास हैं आपके। ठीक, आपने फोर्थ क्लास में समास पढ़े थे, अब आप पहचान सकते हैं, तो पहचानिए कौन से समास हैं। देखिए सिर दर्द, सिर दर्द को आपने लंबा करके लिख दिया सिर का दर्द। कौन सा? सिर का दर्द। देशभक्ति, देश के लिए भक्ति। लोकतंत्र, लोगों का तंत्र। गंगा तट, गंगा का तट। इस तरह से हम इसे लिख सकते हैं। दूध दही, तो ये बीच में जो आपका हाइफन है ना, इसे आप और में बदल दीजिए, दूध और दही। नदी नाले, नदी और नाले। मम्मी पापा, मम्मी और पापा। दाल रोटी, दाल और रोटी। तो सिर दर्द, सिर का दर्द। देशभक्ति, देश के लिए भक्ति। लोकतंत्र, लोगों का तंत्र। गंगा तट, गंगा का तट। दूध दही, दूध और दही। नदी नाले, नदी और नाले। मम्मी पापा, मम्मी और पापा। दाल रोटी, दाल और रोटी। ठीक, इस तरह से हम इन शब्दों को लिख सकते हैं। तो ये आपकी लास्ट एक्सरसाइज थी। इस एक्सरसाइज के साथ ही आपका ये चैप्टर भी अब फिनिश हो जाता है।
अब आप इन सभी एक्सरसाइजेस को नोट कीजिए, लिखना सीखिए, सुंदर राइटिंग में वर्क कीजिए और लर्न कीजिए, ठीक है? अगली वीडियो में अगले चैप्टर के साथ हम फिर मिलेंगे और अपना पसंदीदा खेल खेलते रहिए। क्या पता किसी दिन आपको राष्ट्रमंडल खेलों में, ओलंपिक खेलों में भाग लेने का मौका मिले और आप देश का और अपने माता पिता का और अपने स्कूल का, अपने टीचर्स का नाम रोशन कर पाएँ, ठीक? तो अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। Bye bye.